दोस्तों, ये है boat Wave Vivid. ये जो smartwatch है ये AMOLED display के साथ में आता है और ये हूबहू Apple Watch की तरह दिखता है। इसे आप Apple Watch का क्लोन कह सकते हैं। प्राइसिंग बहुत ही बढ़िया है, टू ट्रिपल नाइन। वैसे मैंने बहुत सारे Apple clone watches को टेस्ट किया है, लेकिन इसकी जो क्वालिटी है ये काफ़ी अलग है दूसरे वॉचेस के कंपैरिजन में। ये ज़्यादा प्रीमियम है। ये I P six eight certification के साथ में आता है। इसमें AMOLED display दिया हुआ है, इसमें ब्लूटूथ कॉलिंग सपोर्ट भी दिया हुआ है। और ये जो वेरिएंट मेरे पास है ये फुल मेटल वेरिएंट है, मेटालिक स्ट्रैप के साथ में। काफ़ी इंटरेस्टिंग smartwatch. चलिए इसे चेक करते हैं, देखते रहिए। तो ये है boat Wave Vivid का बॉक्स पैक। बॉक्स के अंदर ये देखिए, ये है smartwatch. अब ये जो smartwatch है ये हूबहू Apple Watch की तरह दिखता है। अगर आप यहाँ पर ध्यान से देखें तो वैसा ही लुक एंड फील मिल रहा है और इसकी जो क्वालिटी है बहुत ही बढ़िया है, मैं महसूस कर पा रहा हूँ। इसका जो फ्रेम है ये मेटल का बना हुआ है, ब्लैक कलर का है और ये जो मेटालिक स्ट्रैप है इसका कलर भी ब्लैक है। काफ़ी बढ़िया तरीके से ब्लेंड होता है। यहाँ पे देखिए boat लिखा हुआ है और ये इस प्रकार के लॉकिंग मैकेनिज्म के साथ में आता है। नीचे से जो वॉच है हूबहू Apple Watch की तरह ही दिखता है। ये देखिए, वैसा ही लुक एंड फील मिल रहा है। ये है स्पीकर वेंट्स और इसमें बिल्ट इन माइक्रोफोन भी दिया हुआ है। इसके ऊपर ये फिल्म लगा हुआ है, इसे मैं निकाल देता हूँ। तो जो वॉच है इसकी क्वालिटी से मैं काफ़ी इंप्रेस्ड हूँ। इसके अलावा बॉक्स में ये सारे एक्सेसरीज दिया हुआ है। एक तो है ये स्टिकर, ये कुछ और स्टिकर्स है, काफ़ी इंटरेस्टिंग। ये है वारंटी कार्ड, ये है कैटलॉग जहाँ पर आपको boat के जो अन्य प्रोडक्ट्स है उसके बारे में जानकारी मिल जाएगी। और ये है इस smartwatch का यूज़र मैनुअल। ये मैग्नेटिक चार्जिंग डॉक भी बॉक्स के अंदर दिया हुआ है। ये जो पार्ट है वॉच के पीछे भी आपको ये पॉइंट्स मिलने वाले हैं। ये देखिए यहाँ पर ये जो पॉइंट्स है इन्हें आपको मैच करना है। वैसे बॉक्स में ये टूल भी दिया हुआ है। अभी जो टूल है ये इसलिए दिया हुआ है क्योंकि ये जो मेटालिक स्ट्रैप है, अगर आपको जो स्ट्रैप का लेंथ है उसे चेंज करना है तो आप ये जो टूल है इसे यूज़ कर सकते हैं। अब ये जो टूल है इसे कैसे यूज़ करना है मैं आपको बताता हूँ। वैसे एक ऑप्शन तो ये है कि आप आपका जो लोकल वॉच मेकर है उसके पास जा सकते हैं और वो आपके लिए एडजस्टमेंट्स करके दे सकता है, या फिर आप ये जो टूल है इसे यूज़ करके घर पर एडजस्टमेंट्स कर पाएंगे। इसे यूज़ करना बहुत ही आसान है। एक्चुअली यहाँ पर आप देख सकते हैं छोटे-छोटे होल्स हैं, तो ये जो पिन है यहाँ पर ये उस होल में जाना चाहिए और फिर आपको इसे घुमाना है। ये जो स्ट्रैप है इसके अंदर ही एक छोटा सा सिलेंडर है जो कि बाहर आ जाएगा। मैं आपको करके बताता हूँ। तो यहाँ पर ये देखिए, मैंने जो होल है उसमें ये जो पिन है उसे डाल दिया है और इसे मैं घुमा रहा हूँ। ये देखिए टक करके एक साउंड सुनाई देगा। और यहाँ पे मुझे नहीं पता कि आप देख पा रहे हैं, लेकिन अगर मैं इसे बाहर निकालूँ, ये देखिए ये जो पिन है यहाँ से बाहर निकल गया है। अब इसे आप बाहर निकाल सकते हैं और ये देखिए अब ये सेपरेट हो चुका है। अब क्योंकि ये सेपरेट हो चुका है, मैं आपको बता देता हूँ कि नीचे से जो वॉच है ये देखिए इस प्रकार का दिखता है और ये है चार्जिंग पॉइंट्स। और यहाँ से आपको अच्छा आइडिया मिल जाएगा कि इसकी जो क्वालिटी है वो कैसी है। इसके नीचे भी एक फिल्म लगा हुआ है। बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि आप ये जो फिल्म है इसे निकालें, क्योंकि ये जो फिल्म है बहुत ही बढ़िया तरीके से लगा हुआ था और अगर आपने जो फिल्म है इसे निकाला नहीं है तो हो सकता है कि आपको जो रीडिंग्स है वो इतना एक्यूरेट ना मिले, खास करके हार्ट रेट और एस पी ओ टू। तो ये जो पिन है इसे निकालने के बाद उसी प्रकार से मैं ये जो पिन है इसे भी निकाल सकता हूँ और ये जो पार्ट है, सिर्फ ये पार्ट ये निकल जाएगा। तो इस प्रकार से जो स्ट्रैप है इसका मैं एडजस्टमेंट्स कर पाऊँगा, यहाँ से भी और यहाँ से भी, मेरा जो रिस्ट साइज़ है उसके हिसाब से। तो मैंने जो वॉच है, मेरा जो हाथ है उसके हिसाब से जो स्ट्रैप है इसका एडजस्टमेंट कर लिया है। ये देखिए अब ये परफेक्टली फिट हो गया है, थोड़ा सा लूज़ है विच इज़ ओके, और ये काफ़ी बढ़िया लग रहा है। यहाँ पे देखिए जब आप ये निकालते हैं और अगर आपको इसे ऐड करना है तो ये जो पिन है इसे आपको यहाँ पर इसमें इस प्रकार से डालना है और यहाँ पर इसे थोड़ा सा बैंग करना है ताकि जो पिन है ये अंदर चले जाए। फॉर एग्जांपल मैं इस प्रकार से बैंग करता हूँ और ये देखिए अब ये अच्छी तरीके से लॉक हो गया है। तो वॉच का सेटअप मैंने कर दिया है और ये देखिए ये है इसका डिफ़ॉल्ट वॉच फेस और ये जो क्राउन है ये एक्चुअली फंक्शनल क्राउन है। एक मामूली सा टिक साउंड मुझे सुनाई दे रहा है, काफ़ी स्मूथ है। और ये देखिए ये सारे watch faces, default watch faces available है, ये काफ़ी इंटरेस्टिंग है। और क्योंकि ये AMOLED display है इसलिए जो क्वालिटी है काफ़ी बढ़िया लगती है इस पर। और ये देखिए ये भी काफ़ी इम्प्रेसिव है, ये भी अच्छा है, ये भी अच्छा है एंड ये कार्टून स्टाइल का। तो ये सारे ऑप्शंस अवेलेबल हैं, ये भी काफ़ी इंटरेस्टिंग है। तो मैं फ़िलहाल इसके ऊपर जाता हूँ। यहाँ पर ये बटन दिया हुआ है, इसे प्रेस करेंगे तो जो फिज़िकल एक्टिविटीज़ है उसका जो मेनू ऑप्शंस है वो आपको दिख जाएगा। यहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हैं, बहुत सारे ऑप्शंस अवेलेबल हैं। ये 100 प्लस स्पोर्टिंग एक्टिविटीज़ को ट्रैक कर सकता है। और ये जो बटन है इसे अगर आप प्रेस करेंगे तो आपको ये मेनू के ऑप्शंस मिलते हैं। एप्पल पर, Apple Watch पर जैसे ऑप्शंस आपको दिखते हैं वैसा ही यहाँ पर दिख रहा है और काफ़ी बढ़िया है एक्चुअली, काफ़ी स्मूथ भी है। इसमें बिल्ट इन गेम्स भी है, ये देखिए अगर आप चाहें तो ये जो गेम है इसे भी खेल सकते हैं। वैसे जो गेमिंग एक्सपीरियंस है ये भी काफ़ी अच्छा है, गेम्स काफ़ी स्मूथ है। और सेटिंग्स में आपको ये सारे ऑप्शंस मिलते हैं। वॉच फेसेस जो कि मैंने आपको ऑलरेडी दिखा दिया, रिस्ट वेक है, ऑलवेज ऑन का ऑप्शन दिया हुआ है, इसे मैं ऑन करता हूँ तो यहाँ पर आपको दो ऑप्शंस मिलते हैं, डिजिटल या फिर पॉइंटर डायल। पॉइंटर डायल देखते हैं कि कैसा होगा। ये देखिए ऐसा है, ये भी काफ़ी इंटरेस्टिंग है, काफ़ी इम्प्रेसिव है, ये ऑलवेज ऑन है। इसके अलावा ब्राइटनेस का ऑप्शन दिया हुआ है, आपको मैनुअली जो ब्राइटनेस है उसे चेंज करना है। ये देखिए ये वाला जो ऑप्शन है ठीक है, इतना ब्राइटनेस ठीक है। लैंग्वेज का ऑप्शन है, मेनू स्टाइल अगर आपको चेंज करना है, अलग अलग थीम ऑप्शंस अवेलेबल है, ये लिस्टिंग ऑप्शंस है, ये सर्कुलर टाइप का है। यहाँ पर जो आइकन दिया हुआ है उसी से आपको आइडिया मिल जाएगा कि ये किस प्रकार से जो मेनू है आपको मिलने वाला है। तो मुझे ये वाला जो सिस्टम है काफ़ी अच्छा लग रहा है। तो ये देखिए, ये काफ़ी ईजी टू यूज़ है और काफ़ी स्मूथ है एक्चुअली। जो परफॉर्मेंस है इससे मैं काफ़ी इम्प्रेस्ड हूँ। यूआई भी काफ़ी अच्छा है और जो एप्लीकेशन है boat का वो भी काफ़ी इंटरेस्टिंग है। एक तरह से कह सकते हैं कि प्रीमियम लेवल का है। हार्ट रेट है, बीपी बीपी नॉर्मली इतना एक्यूरेट नहीं होता है, इसलिए मैं उसे इग्नोर करता हूँ। एस पी ओ टू भी काफ़ी बढ़िया तरीके से ये मॉनिटरिंग करता है, काफ़ी हद तक एक्यूरेट है। तो ये सारे ऑप्शंस अवेलेबल हैं जो कि आपको आमतौर पे दूसरे वॉचेज़ में भी मिलता है और इसमें ए आई वॉइस का भी ऑप्शन दिया हुआ है। चलिए जो कॉलिंग फीचर है वो ट्राई करते हैं। तो यहाँ पर ये है कॉल मेनू, डायल वन टू वन, और ये लीजिए मेरे फ़ोन के साथ में ये कनेक्टेड है।
Airtel 5G Plus is now live. For postpaid related queries, press 1. For Extreme Fiber and
वॉल्यूम जो है ये काफ़ी लाउड है और इसमें जो माइक्रोफोन है इसकी क्वालिटी भी काफ़ी बढ़िया है। हैंड्स फ्री कॉलिंग के लिए ये काफ़ी अच्छा है। तो ये है boat सिंक एप्लीकेशन जिसे मैंने मेरा जो स्मार्टफोन है इसमें इंस्टॉल कर दिया है। वैसे ये जो वॉच है इसमें बिल्ट इन जीपीएस नहीं दिया हुआ है, लेकिन अगर आप जीपीएस यूज़ करना चाहते हैं तो जो स्मार्टफोन है इसे यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पे देखिए जो डिवाइस है उसका सेटअप आप यहाँ से कर पाएंगे। वॉच फेस का भी ऑप्शन दिया हुआ है, लेकिन फ़िलहाल यहाँ पर ऑनलाइन में ऑप्शंस अवेलेबल नहीं है, आगे चल के आने वाला है। इनकमिंग कॉल मैंने ऑन रखा हुआ है और जो अन्य सेटिंग्स हैं ये आपको जो दूसरे smartwatches है उस पर भी मिलता है। ये जो smartwatch है इसका प्राइसिंग है two thousand nine hundred and ninety nine rupees, exactly three thousand rupees. Display की quality as well as in general जो वॉच का फ्रेम है, जो फीचर्स दिया हुआ है, जो यूआई है, प्लस जो स्ट्रैप है, मुझे लगता है कि ये बहुत ही बढ़िया डील है टू ट्रिपल नाइन में। अब इस स्टाइल के जो वॉचेज़ हैं बहुत सारे मार्केट में अवेलेबल हैं, लेकिन इसकी जो क्वालिटी है ये काफ़ी अलग है दूसरे वॉचेज़ के कंपैरिजन में। ये है boat सिंक एप्लीकेशन और यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने वॉक किया था 33 मिनट्स का और जो स्टेप काउंट है वो था 3625, जो कि अप्रॉक्सीमेटली इतना ही मुझे दूसरे वॉचेज़ के साथ में मिलता है। तो जो smartwatch है ये आपको कंसिस्टेंट रिजल्ट्स देने वाला है। आजकल एक नया ट्रेंड शुरू हो चुका है। कुछ लोग कह रहे हैं कि जो smartwatches है ये फेक smartwatches है। तो यहाँ पर मैं एक चीज़ क्लैरिफाई करना चाहता हूँ कि देखिए जो स्पेसिफिकेशंस होता है वो अपनी जगह पे होते हैं, लेकिन जो टेक्नोलॉजी है उसे समझना भी बहुत ही ज़रूरी है और सही वर्ड्स का उपयोग करना भी बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। फेक smartwatch अगर आप मुझसे पूछे तो मैं कहूँगा कि फॉर एग्जांपल मेरे पास ये वॉच है, ये तो एक्चुअली फेक नहीं है, लेकिन फेक smartwatch अगर होता तो इसके अंदर जो हार्डवेयर है वो नहीं होता। इसके ऊपर जो डिस्प्ले है वो हमेशा ही दस बजकर दस मिनट ही दिखाता, मतलब कि वो फंक्शनल नहीं होता, एक तरह से फेक होता। लेकिन अगर कोई smartwatch फंक्शनल है और उसे आप फेक कहते हैं तो कोई सेंस नहीं बनता है। अगर आप इसलिए फेक कहते हैं क्योंकि जो स्टेप काउंट है वो सही तरीके से काउंट नहीं कर रहा है, तो मैं समझता हूँ कि जो शब्द है वो भी गलत है, क्योंकि जो smartwatch है इसमें आपको कंसिस्टेंसी देखनी है, एक्यूरेसी नहीं देखनी है, क्योंकि हर एक जो smartwatches है इनमें जो सेंसर्स होता है ये अलग-अलग तरीके से काम करता है। और इन केस आपने जो वॉच है इसे टेबल पे रखा हुआ है और फिर भी ये स्टेप काउंट कर रहा है, इसका ये मतलब नहीं है कि ये फेक smartwatch है, इसका मतलब ये है कि इसमें जो सेंसर है वो डिफेक्टिव है। अब जितने लोग भी ये कह रहे हैं कि जो smartwatches है ये फेक होते हैं, एक्चुअली जो smartwatches है वो उनसे ज़्यादा स्मार्ट है। अब ये जो smartwatch है इसमें आपको कंसिस्टेंट रिजल्ट्स मिलने वाला है। और बैटरी लाइफ की अगर बात करें तो अप टू सेवन डेज़ का बैटरी लाइफ मेंशन किया हुआ है बॉक्स पर, लेकिन मेरा जो यूसेज पैटर्न है उसके हिसाब से मुझे अप टू फाइव डेज़ का बैटरी लाइफ मिल रहा है। अगर आप ज़्यादा कॉलिंग फीचर यूज़ करेंगे तो नेचुरली जो बैटरी लाइफ है ये ज़्यादा जल्दी यूज़ अप हो जाने वाला है। तो दोस्तों अगर आप ये smartwatch खरीदना चाहते हैं, बहुत ही बढ़िया ऑप्शन है। और ये जो वॉच है ये boat के वेबसाइट पर अवेलेबल है, प्राइसिंग टू ट्रिपल नाइन। लेकिन यहाँ पर मैं एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि जैसे कि आपने देखा ऐप में जो वॉच फेसेस का ऑप्शन है उसमें फ़िलहाल कोई भी नए वॉच फेसेस अवेलेबल नहीं है, लेकिन एक कस्टमाइज वॉच फेस का ऑप्शन दिया हुआ है, वहाँ से आप जो वॉच फेसेस है उसे कस्टमाइज़ कर सकते हैं। अगर आप ये प्रोडक्ट खरीदना चाहते हैं, लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, देखते रहिए।